पूर्णिमा और होली के पावन पर्व की आप सभी को शुभकामनाएं। वीडियो में चार सरल उपाय गुरुजी द्वारा बताए गए, जानेंगे समझेंगे, जो कि भाग्य की रेखाओं को प्रबल कर कर सब संकट दूर करने वाले होंगे। आप जानते होंगे होलिका दहन का यह शुभ दिन है, जो कि रोग दोष संकट पीड़ा का नाश कर कर सब सुख प्रदान करने में सहायक है। गुरुजी अपनी कथा में बहुत लंबे समय से कई तरह के उपाय बताते हैं जो कि अपने आप में अद्भुत है। इस बड़े दिन में जो कि भाग्य की रेखाओं को प्रबल करने वाला होता है, आप सभी को इन उपायों में से चुनकर अपने जीवन को सार्थक करना है। भले ही आप होली पूर्णिमा के व्रत नहीं भी करते हैं तो भी कर लीजिएगा। विवाह की अड़चन हो, संतान सुख नहीं होता, कर्ज संकट परेशानियां जीवन में बढ़ रही हैं, व्यापार में गति नहीं है, परिवार में कलेश होता है, तो साल भर में सिर्फ एक दिन ही यह होली पूर्णिमा के दिन उपाय किया जाता है। सबसे पहला सबसे सरल उपाय जो कि साल भर में एक बार किया जाता है और अपने आप में अद्भुत होता है, वह आपको बताना चाहूँगी। आप सभी को गुरुजी कहते हैं नरसिंह भगवान का नाम लेकर एक नारियल लेना है। नारियल वही लेना है जो हम अपनी मिठाई वगैरह में बनाते हैं, अर्थात सूखा नारियल स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं। ज़्यादा महंगा नहीं आता, बड़ा दाना लेने की आवश्यकता नहीं है, छोटा दाना लेंगे अपनी क्षमता सामर्थ्य अनुसार तो भी आपको यह लाभ देने वाला होगा। नारियल सूखे स्वरूप में आपको लेना है, एक दाना ले लेना है। और यह उपाय काल सर्प दोष, पितृदोष, घर के वास्तु दोष, किसी का कुछ किया कराया है तो उसका भी नाश करने का कार्य करेगा। आप सभी को एक नारियल ले लेना है। नारियल में यह आप सभी को पूर्णिमा की रात्रि या दिन जब भी आपको समय मिले, रात को अगर आप होलिका दहन की अग्नि के पास नहीं जा सकते कोई दिक्कत नहीं, दिन में आप पूजा करने जाते हैं ना तभी इस कार्य को कर लेंगे तो भी आपको लाभ देगा। ठीक है, आप सभी को क्या करना है, वह सूखा नारियल ले लेना है। दस पंद्रह रुपये का टोटल आ जाता है और घर में कोई भी परेशानी हो सभी के लिए किया जा सकता है। नरसिंह भगवान का आपको नाम लेना है क्योंकि नरसिंह भगवान का ही इस दिन जन्मोत्सव हुआ था। उन्होंने हिरण्यकश्यप का वध करने के लिए, भक्त प्रहलाद की रक्षा करने के लिए, अधर्म पर धर्म की विजय प्राप्ति के लिए यह श्रेष्ठतम जो है जन्म लिया था इस दिन। और नकारात्मक ऊर्जा होलाष्टक का जो है इस दिन प्रभाव खत्म हो जाता है, नए सिरे से जो है नए कार्य होना आरंभ हो जाते हैं। तो यह जो है श्रेष्ठ दिन है। और पूर्णिमा का दिन और रात्रि तो माँ लक्ष्मी को समर्पित सबसे श्रेष्ठ दिनों में से एक मानी जाती है। तो आप सभी को क्या करना है, वह जो है गोला ले लेना है। उस गोले के अंदर आप सभी को थोड़ा सा जो है काले तिल डालने हैं। ठीक है, सफ़ेद तिल का प्रयोग ना करें, काले तिल ही इसमें प्रयोग लग लेने हैं और उस गोले के अंदर आपको थोड़ा सा डाल देना है।
आप जानते होंगे काले तिल रोग काटते हैं, संकट काटते हैं, पितृदोष से मुक्ति मिलती है और भाग्य उदित करने में भी सहायक होते हैं। तो उस नारियल के अंदर आप सभी को आवश्यक रूप से थोड़ा सा दाने काले तिल के डाल देने हैं। नरसिंह भगवान का स्मरण करना है, Shree Shivay नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करना है। तत्पश्चात आप सभी को इसके अंदर जो है लौंग का जोड़ा डालना है, ठीक है। एक जो है दो की संख्या में जैसे लौंग डालते हैं जिसे जोड़ा कहा जाता है, दो लौंग डाल सकते हैं। इससे ज़्यादा अच्छा आप अपनी इच्छा शक्ति सामर्थ्य अनुसार ज़्यादा डालें, कम डालें, यह इच्छा आपकी है। आप ग्यारह लौंग डाल सकते हैं, इक्कीस लौंग डाल सकते हैं। न होने की स्थिति में मात्र एक लौंग का जोड़ा भी पर्याप्त रहेगा। एक काली मिर्च गुरुजी ने कहा है, खास निर्देश गुरुजी ने कहा है, एक काली मिर्च डालनी है, लौंग का जोड़ा डालना है और इसमें डालनी है सात की संख्या में इलायची। कितनी डालनी है? सेवन की संख्या में, अर्थात सात की संख्या में आपको डालनी है इलायची। एक काली मिर्च, सात इलायची डालनी है और लौंग का जोड़ा एक डालना है, थोड़ा सा डालना है इसमें काला तिल। यह सभी चीज़ें जो है अपने आप में अद्भुत है और विशेष कही गई हैं। साथ ही आप सभी को इसमें आवश्यक रूप से अपने घर में रखा हुआ आपको कपूर प्राप्त हो जाए ना, तो वह भी आपको डालना है। इससे पहले गुरुजी की जो कथा चल रही है, आरती शिव महापुराण कथा, गुरुजी ने उसमें जो है कपूर की महत्वता हम सभी को बतलाई ही है, तो वही आपको प्रयोग में लेना है, ठीक है। कपूर ले लिया, लौंग ले लिया, इलायची और काली मिर्च लेकर थोड़ा सा काले तिल डालकर आप सभी को उसे बांध देना है किसी भी चीज़ से, चाहे तो मौली से बांध लें, चाहे तो किसी अन्य धागे से बांध लें, इच्छा आपकी है। अब यह गोला आप सभी को जो है पूरे घर में घुमा लेना है। मन में ऐसा जो है आपको धारणा करनी है कि मेरे परिवार से सब रोग कट जाए, सब संकटों का जो है नष्ट हो जाए और सभी तरह के जो कार्य हैं वह बनने आरंभ हो जाए, विवाह की अड़चन है तो वह दूर हो। ऐसी आपको प्रार्थना करनी है, ऐसी मन में धारणा करनी है। नरसिंह भगवान का स्मरण करें, Shree Shivay नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करें और आप सभी जो है ओम नमो भगवते वासुदेवाय महामंत्र का भी स्मरण करते हुए पूरे घर में इस नारियल को आपको घूम लेना है। घुमाने के बाद आपको अगर रात को होली जलती है उस समय जाना नहीं होता, दूर होता है, तो आप सभी को होलिका माता के सामने जो है जो होली का प्रतिबिंब बनाए रहते हैं, आपने देखा होगा झाड़ इत्यादि से बनाए रहते हैं, उसके अंदर चुपचाप से उसे रख कर आ जाना है, ठीक है। रख के आ गए, जब होली जलेगी तो वह भी स्वाहा हो जाएगा, भस्म हो जाएगा। साथ ही आप सभी को श्रेष्ठतम कार्य, सरल कार्य, घर के सभी सदस्यों का स्पर्श भी इस नारियल में लगाएं। खासतौर पर जिनके विवाह की दिक्कत हो रही है, संतान उत्पत्ति में दिक्कत हो रही है, कार्य में मन नहीं लगता, प्रतियोगी परीक्षा, संकट इत्यादि बने रहते हैं किसी न किसी स्वरूप में, वह व्यक्ति तो इस प्रयोग को कीजिएगा। कोई पैसा नहीं लगना है, दस पंद्रह रुपये लगते हैं। लाभ जो है रोग मुक्ति के लिए खास तौर पर बहुत सहायक होगा। करके देखिएगा जीवन कैसे बदलता है, बताइएगा जरूर। बस यह प्रथम उपाय करना है आप सभी को होलिका माता के समक्ष। इससे पहले चैनल पर वीडियो आ चुकी हैं, दो वीडियो हैं जो कि बहुत श्रेष्ठ है, कार्य की सिद्धि के लिए सहायक है। तो प्रथम उपाय हमने करा। दूसरा आप सभी को विशेष तौर पर पूर्णिमा के दिन गुरुजी कहते हैं प्रदोष काल में आप सभी शाम के समय जब पूर्णिमासी आए तब आप सभी को पांच बेलपत्र जल के लोटे में डालनी है। मात्र एक कमल गट्टा डालना है। कमल का फूल नहीं हो पाता है तो कमल का जो बीज होता है उसे कमल गट्टा कहा जाता है, वही आपको लेना है। पांच बेलपत्र लेनी है। Shree Shivay नमस्तुभ्यम कहते हुए चंद्रेश्वर महादेव का स्मरण करना है। किसका स्मरण? चंद्रेश्वर महादेव का स्मरण। Shree Shivay नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप आप भले ही शिव मंदिर में जाकर करें, घर के मंदिर में करें, इच्छा आपकी हो, आपका जल का लोटा ही आपको सुंदर भाव से समर्पित कर देना है। साथ के साथ आपको लगाना है एक दीपक अपनी मनौती कहते हुए। तो यह कार्य आपको करना है। दो कार्य कर लिए, बढ़ते हैं तीसरे सरल से कार्य की तरफ। गुरुजी कहते हैं पूर्णिमा के दिन आप सभी को अपने घर में खीर जरूर से बनानी है। अब यह नहीं कि सिवई की खीर बना दें, साबूदाने की खीर बना दें। चावल प्राचीनतम समय से चावल और दूध की और चीनी की बना करती थी, तो वही आपको बनानी है। चावल का संबंध चंद्रमा से होता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखते हुए उपाय कार्य कीजिएगा। आपको जो है खीर बनानी है, अपने घर के मंदिर में महादेव श्री माता लक्ष्मी को भोग लगानी है और उनके आगे एक दीपक लगाना है। सत्यनारायण भगवान की कथा या पूर्णिमा मासी की व्रत, पूर्णिमा की व्रत कथा सुने, चंद्र देवता दर्शन दे तो उन्हें आप सभी कच्चा दूध मिलाकर एक दाना चावल और सफ़ेद फूल डालकर चंद्र देवता को अर्घ दे। तत्पश्चात आप सभी मंदिर में रखी खीर को भगवान ने उसे ग्रहण कर लिया है, अभिमंत्रित कर दिया है। अब आप सभी Shree Shivay नमस्तुभ्यम कहते हुए उस खीर को ग्रहण कर लीजिएगा। ग्रहण करते ही आपकी शारीरिक पीड़ा, कोई दोष, कोई मानसिक परेशानी जो चल रही है उसका निदान होना ही है। करके देखिएगा, लाभ आपको मिलना है। साल भर में किए जाने वाले दो वीडियो पहले ही चैनल पर आ चुके हैं, कृपया उन्हें देखकर अपना जीवन सार्थक करें। Shree Shivay नमस्तुभ्यम।